आप से मैं कॉमेंट लेना चाह रहा था आप अपनी बात रखलें फिर तारिक फते और मौलाना साब आपके पास आँगा बोले शेयर यारखन और उम्मीट करूँगा बाकी लोग बीच में नहीं बोलें फटान साब जो कह रहे हैं जो अमेरिका और इंगलेंड का जो इराक में घुसना था न्यूगलियर बाउम्म के एसक्यूस से इस लोग चीज़ें ठीकी हैं कि इराक में इंट्रिवेंशन हुआ, इराक को एक फेल स्टेट किया गया, फिर सीरिया में गुसे, फिर लीबिया को बरबाद किया, इसमें ये तारिक स्वाइद साब को जो महबत है, अमेरिका और इंगलेंड से, ये मुझे समझ मी नहीं आती, ये तो पॉलिटिकल रियालिटी है, चाहे वो इस्रेल के लिए हो, या तेल के लिए हो, या लूकलर बाम के लिए हो, घुसे तो है ना, बरबाद तो क्या है मुलकों को, आईएस आईएस वही से पैदा हुई है, इस दैशत गर्दी से, वेस्टन पावर्ड के, अपना हिज मिनी को मिस्यूस करने से पैदा हुई है, इसमें सौधी अरब का भी हाथ है, सौधी का भी बिलकुल हाथ है, इसमें वहाबिजम और सूफीजम का मुझे ज़्यादा रोल नहीं दिखता, इस्लाम को इस्तवाल करते हैं लोग, मुलकों को बरबाद करने के लिए, और अपने नाम रखा ना ताल ठोके, आप ताल ठोके बात कहते हैं, आप कहरें कि इसलाम को इस्तिमाल किया, तो मैं पूछ रहा हूँ, इसलाम ही क्यों इस्तिमाल हुआ सर, इसलाम ही क्यों इस्तिमाल हुआ रहा, इस्तिमाल इसलिए होता है ना, कि थारा तेल पड़ा है इसलामिक पुल्क है यह जो हमेशा पॉलिटिकल पॉलिटिकल रीजन्सी होते हैं कि होते हैं जिससे हैना डिवाइड होता है जहां तक इंडिया का सवाल है हम लोग इंडियन्स हैं हम लोग सौधी नहीं हैं हम लोग लिबियन्स नहीं हैं हम बड़े अमन पसंद मुसल्बान है हम हिंद बच्चे हैं उनको इसे बिल्कुल बचा कर रखना है और जखिनाइक का मैं फिर आप से कहता हूँ मैं किसी को सपोर्ट नहीं करता है जखिनाइक को प्रॉसीकूट करना है तो फेर ट्रायल ड्यू प्रॉसस अद लाज से ही करना है और अफ्राल इंडिया बनाना डिपब्लिक आइसिस, जैश, अमरीका, इंगलेंड, तारक फत्यगा पाकिस्तान से भाग जाना, ये सारी चीज़ें लाके क्या बचाते हैं और क्या छुपाते हैं? देखिए रोईद भाई, ये शेरियार साब ने बर्कुल दरुस्त का कि अमेरिका का एक रोल है, एक इम्पीरियल पावर के थेड़, अमेरिका से पहले आटमन एमपायर का था, छे सो साल तक तुरकों ने बरबाद किया, अरब मुलकों को लूटा, इरान के उपर उनका दो सो साल हकूमत रही, हम सब भूल जाते हैं, तुरकी से हिंदुस्तान पे पांच सो साल तक हमले होते रहे, हम भूल गए, आप मैं रीसेंट तारीक की बात करता हूं कि इसलाम और तशद्द और वाइलिन्स का जोड कहा है, नाइटीन फॉर्टी सिक्स में जब डारेक्ट और वो किसके नाम पे कतल हम हुआ था, हिंदुस्तान के दोनों बाजु काटे, इसलाम के नाम पे, जब पाकिस्तान बना, तो क्या, हमारी तो उमर छ्च्छास्ट साल है, हमारे माबाप तो माँ थे, हमारे दादा परदादा सब हिंदुस्तान थे, आपने इसलाम के नाम से हिंदुस्तान को नहीं काटा? क्या आँखों पे पड़दे पड़दे में हमारे? अजिसाब, फटे साब की आवाज में जे नहीं आ रही है. केरियर साब, मैं ये कह रहा हूँ, कि इसलाम और टेरिरिज्म का एक डारेक्ट लिंक है, जो प्रॉफिट मुहम्मद के डेथ के दूसरे दिन शुरू हुआ, हर खलीफा तकरीबन कतल किया गया, लोगं का तशद्द हुआ, हिंदुस्तान की बरबादी हुई, असी मिलियन हिंदु मरे, एक हजार साल के अंदर, इसलामी फोजों के ताहित, हम क्यूं ये नहीं कहते के ये गलत है, और जिहाद का जो कंस्ट्रक्ट है, आइडियालिजी है, हम उसको डिनाउंट्स करें, कोई मुझे एक आलम इदीन हिंदुस्तान का बताईए, मैं आपको इंडोनीशिया के प्रेजिडेंट का बता सकता हूं, गोस्दूर जो थे, जो प्रेजिडेंट थे, जिनकी नाभीना थे आँखों से, ही डिनाउंट्स दी डॉक्ट्रिन ऑफ आम जिहाद, ही सट इर्रिस्पेक्टिव एवरीटिंग, एक तो इंडियन, बताईए मुझे मौलवी, जो कहे के आज के बाद, आम जिहाद की डॉक्ट्रिन इस आउट अउट अप कांटेक्स, भी कंडेमिट, इमत दी है, यह कहते करेते हैं कि हर एक को हम डिनाउंट्स करते हैं, अरे भाई आप डिनाउंट्स करने से क्या होता है, वो दूसरे दिन फिर कहीं और हो जाता है हमला, ठीक, मौला ना बोलिए, सुफिया निजामी, बोलिए, लगे, रोहिज जी, रोहिज जी, तारिख फदे साब के साथ जब दिकत ये है कि जब आतंगवात पर बात की जाती है, तो वो इसलाम और मुसल्मानों की बात फौरण शुरू कर देते हैं, इनको ये नहीं पता है कि इराक के अंदर डेड़ लाक लोगों का कतल याम किया गया, और बाद में परसों ये बात कही गई यूके के डिप्टी प् और लाते हैं, तैरिक साइब कर लें तो कихाना रहते हैं, हिमटुस्ताशाम के बच्चों का अब का भवश्य है मुझे अमीद है कि आप कही और बाहर जाके बसना नहीं चाहते हैं इन मुनकों में से जिनके आप नाम लेते हैं बार बार सर हिंदुस्तान का क्या लेना है इन सब से कि वहाँ पर डेड़ लाग लोग कैसे मरे थे और किसने मारे थे हमारे बच्चे क्यों आतकवादी हो रहें सर रोहिद भाई है यह अपने मर्स मर्स का इलाच पूछा था और मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि यह सारी देन कहां से शुरु हुई यह मर्स कहां से कि यह वा यह वा देखें यह तारिक फते हों या तसलीमानसरीन हों इन लोगों की जो आईडिये लाजी है यह लोग आज भी हमारे मुलके अंदर जो गंगा जमूनी तहजीब का मुलक है ये सिर्फ और सिर्फ इसलाम की गलत तस्वीर पेश कर हमारे साथ रहने वाले हिंदू भाईयों को उकसाना चाहते हैं और ये पागिस्तान येसा माहौल हमारे हिंदुस्तान में बनाना चाहते हैं हम इनको ऐसा माहौल हिंदुस्तान में बनाने नहीं देंगे तर सर मैं एक चीज़ पूछ रह हूँ. बाबर अशरफ तारिक फते गो तुम्हें एक साल से टीवी पे देखने लगा हूँ हिंदुस्तान में. इस से पहले मैंने कभी देखा भी नहीं था टीवी पे. तो बाबर रश्रफ तारिक फते से पहले या तस्लीमा नसरीन से पहले आतंकवाद नहीं था इस देश के लड़के आतंकवाद ही नहीं बन रहे थे इस देश के लड़कों के दिमाग खराब नहीं हो रहे थे बंदूक की तरफ नहीं जा रहे थे वो थे, लेकिन, टेररिस्व हम को को इस्लाम से जोड़ने वाले तारि में इस्लाम को इस देखते हैं की भाबार शष्ड, भूलिये सर एक कामेंट बाबार शब्स से लिलूए एथा पयली चीज ह nós रे कलिए तारिफ पते साब के ये वो कि इसलाम ते हैं खालती तो बी जाप कि टेररिजिम el sow handc आप ये देखें कि आपको इस बात को जब तक आप डिनायल मोड में रहेंगे पूरी दुनिया का आप इस वक्त पिछले 50 साल का रिकॉर्ड उठा के देखें कोई एक सूफी आप नहीं पाएंगे जो टेरोजम में इनवालड हैं। मैं तो बहुत खुल के कहता हूँ श्रफ चालेंज कर रहा हूँ यहां पर फिरंगी मेली साब बैटे हुए है वो बताएँ इस बात को कि कोई भी वहाबी ज़ है जितने भी वहाबी है वो मैं यहे नहीं कहता ते जो ये सलवी किताबों को निगाब वाबर अश्रफ साहब मुझे तुम्री जी कि असलाम के नाम पर तारिक पते साहब जो हमले कर रहे हैं आप उसके निन्दा करते उसके मौदब टर्रिज्म एक चीज़ ना एक चीज़ बाबर अश्रफ आपने पहली लाइन कही इसलाम उसके बाद आप वावियत और सुफिज्म में चले गए तो जो वाविज्म को फालो कर रहे हैं वो इसलाम को फालो नहीं कर रहे हैं क्या ने मैं तो सीधे से कह रहा हूँ ना वाविज्म में एक निया इंट्रडक्शन को लोटने के लिए हमको एक आइडियोलोजी चाहिए उसने का आइडियोलोजी तयार की और आप देखें हर जगा पे सीरिया में मुसल्मानों को मारने वाले कौन लोग हैं इसी आइडियोलोजी को तयार किया गया कोई नहीं हो था अचा अगर जिस वक्त अफगानिस्तान का मामदा आया जनरल यहोलाट ने मतर से क्रियेट इस अजिप्त में जो लोग मर रहे हैं और वहाबी हैं या देवबंधी हैं या दूसरे लोग हैं वहाँ सिर्फ और सिर्फ मुसल्मान मर रहा है में उसकी विचा दारा देखकर उसकी आइड रोटी देखकर उसका नहीं मारना जा रहा है मैं अब मैं एक सवाल पूछ रहा है अब मैं एक सवाल पूछ रहा है ठीक है आप लोगों में इस बात को लेके एक रहा है कि भाई इसलाम का आतंकवाद से को लेना देना नहीं नहीं ठीक है ना आप लोगों में सब में इस बात को लेके एक रहा है आप सब लोगों में इस ब और यह आपने रख़ी मैंने मानने कुछ दिर के लिए लेकिन सार जब मारने वाला भी मुस्लमान है मरने वाला भी मुसलमान है तो इलाज भी तो मुस्लमान को एक हुज़ खुरान को देशतगर्द की तरीके सहे पड़ेगा, वो अपने कन्विनिस के लिए सूट करेगा, उसे मजब का क्या प्रालम है? अब जाकिर नाइक को देशतगर्द मानते हैं कि धर्म परचारक? यह इनसान मरते हैं, नाइज, इनसान मरते हैं, मुसल्बान हिंदु नहीं, इ जाकिर नाइक को दर्म परचारक मानते हैं, दहशतगर्द मानते हैं. जाकिर नाइक एक एक इवेंजलिस है, जब तक उसके खिलाफ सबूत नहीं मिलता, उसको हम लोग दोशी नहीं टहरासकते हैं, सहाव यह बैनाना रिपड़्ुन नहीं है, हिम उस्तान है, हिकार कानून कि जाकिर ना एक दोशी है बिना किसी प्रूफ के कल किसी हिंदू इवेंजलिस का पारसी का भुतका भी ही हाल होगा मैं डिमोक्रेटिक इंस्टिशन को स्ट्रेंटन करने की बात कर रहा हूँ आप उसको तोड़ने की बात कर रहा है आगर भाग गए है तो लिगल इंस्ट्रिमेंट जूस की जिए ना उनको बलाने की आप यहां पे वो खत्मा चला कि आप वर्डिक कैसे दे सकते हैं साब सर मैंने तो कोई वर्डिक दे नहीं मैंने तो आपीस से सवाल पूछे एक लास कोमेंट तारिक तारिक फैया आपसे ले ले रहा है उसमेख हत्मों मैं तो रहें साइब कर लगा दे अरे क्यों निकलेगा आप बैटे में वहां करने के लिए अमेरिका और इसराइल का एजंडा है आप उसके एजंडे पर काम करते हैं आप इंदुस्तान में आगे डिबेट कीजिए ना तारीक पते साथ बड़ा हुसान होता है वहां बैट के बात करने का बक्वास करने का सर देखिए ऐसे शब्दों का इस्तिमाल लगा रहे हैं शर्यार पड़े लिखती हैं लेकिन इस बात को मान लीजिए कि पॉलियो की तरह आतंकवाद का इलाज करना पड़ेगा घर घर में गुसके इनजेक्शन देना पड़ेगा और वो इन्जेक्शन देने का काम इसलाम के इन्ही मौलानाओं को, इन्ही धर्म प्रचारकों को, इन्ही गुरुओं को देना पड़ेगा तभी घरगर तक पहुँचेगा, बाहर से कुई आके वो इंजेक्शन नहीं दे सकता ये बात सीखनी समझनी बहुत जरूरी है बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, तिलाल ताल ठुके मितना ही